हेलो फ्रेंड्स तो आज हम लोग, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे cucumber प्लांट ग्रो करेंगे। तो फ़र्स्ट आपको तो पहले सीड्स परचेस करने पड़ेंगे तो लिंक इज़ इन डिस्क्रिप्शन. चलो, जो फ़र्स्ट स्टेप है कि हम लोग को जो cucumber सीड्स हम लोग परचेस किए हैं, इनको पहले वेट करना है। तो इसको 24 फोर आवर्स तक भिगा के ऐसे ही रखना है। तो मैं 24 फोर आवर्स के बाद आता हूँ। हेलो फ्रेंड्स तो अभी 24 फोर आवर्स हो चुके हैं। तो मैं अब आ चुका हूँ आपके सामने। तो ये आप देख सकते हैं दोनों सीड्स। तो इस सीड में जो ये वाला सीड है, ये ऊपर तैर रहा है। इसका मतलब ये सीड ख़राब है, ये कोई काम का नहीं। तो जो सीड नीचे चला गया है वही काम का है। तो हमें पहले उसको आराम से निकाल लेना है हल्के हाथों से, क्योंकि इस समय वो बहुत वीक है। तो ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ प्लेन सॉइल और सैंड का मिक्सचर बनाना है। मैंने भी वही किया है। तो इसमें एक छोटा सा छेद बना के इसको ऐसे करके आराम से ढक दिया, रख के पर हल्के हाथों से ऐसे ऐसे करके मिट्टी दे दीजिए और इसको ज़्यादा डीप ना करें। तो ये देखिए हमारा सीड अब जा चुका है। तो इसके जैसे जैसे अपडेट्स आएंगे मैं आपको अपने शॉर्ट्स वीडियो में डालता रहूँगा। तो ये है इस वीडियो का पार्ट वन। तो पार्ट टू होगा कि उसको कैसे ग्रो करें और पार्ट टू ही मेन है। Thank you. Hello friends तो अभी 24 फोर आवर्स हो चुके हैं। तो मैं अब आ चुका हूँ आपके सामने। तो ये आप देख सकते हैं दोनों सीड्स। तो इस सीड में जो ये वाला सीड है ये ऊपर तैर रहा है। इसका मतलब ये सीड ख़राब है, ये कोई काम का नहीं। तो जो सीड नीचे चला गया है वही काम का है। तो हमें पहले उसको आराम से निकाल लेना है हल्के हाथों से, क्योंकि इस समय वो बहुत वीक है। तो ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ प्लेन सॉइल और सैंड का मिक्सचर बनाना है। मैंने भी वही किया है। तो इसमें एक छोटा सा छेद बना के इसको ऐसे करके आराम से ढक दिया, रख के पर हल्के हाथों से ऐसे ऐसे करके मिट्टी दे दीजिए और इसको ज़्यादा डीप ना करें। तो ये देखिए हमारा सीड अब जा चुका है। तो इसके जैसे जैसे अपडेट्स आएंगे मैं आपको अपने शॉर्ट्स वीडियो में डालता रहूँगा। तो ये है इस वीडियो का पार्ट वन। तो पार्ट टू होगा कि उसको कैसे ग्रो करें और पार्ट टू ही मेन है। Thank you. Hello friends तो आज हम लोग, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे cucumber प्लांट ग्रो करेंगे। तो फर्स्ट आपको तो पहले सीड्स परचेस करने पड़ेंगे। तो लिंक इज़ इन डिस्क्रिप्शन.
चलो, जो फ़र्स्ट स्टेप है कि हम लोग को जो क्यूकम्बर सीड्स हम लोग परचेस किए हैं, इनको पहले वेट करना है। तो इसको 24 फोर आवर्स तक भिगा के ऐसे ही रखना है। तो मैं 24 फोर आवर्स के बाद आता हूँ।